Hello everyone, Jai Hind and welcome to the platform BYJU'S Exam Prep, the most comprehensive preparation app for all exam. और ये एक डाउट हमारे मन में हमेशा रहता है कि यूपीएससी क्या क्वेश्चंस रिपीट करती है, क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके रिपीट होते हैं cds exam में। तो उसी चीज के लिए आज इस वीडियो में हम समझेंगे कि किस तरीके से आपका अगर रिपीट होते भी है क्वेश्चंस तो आपका किस तरीके से रिपीट होते हैं और क्यों हम हमेशा ये कहते हैं कि भाई प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को आपको जरूर प्रैक्टिस करना चाहिए। <clears throat> तो यहां पर सबसे पहले मैं बात करूं आपका, तो जो ग्रेजुएट लेवल के एग्जाम्स आपका यूपीएससी कंडक्ट कराता है उसमें आपका cds exam भी है, CAPF exam भी है, साथ ही साथ आपका सिविल सर्विसेज यानी जिसको हम आईएएस का एग्जाम कहते हैं वो भी है, और आपका ईपीएफओ का एग्जाम भी आपका यूपीएससी के द्वारा आपका कंडक्ट किया जाता है। <clears throat> यहां पर अगर मैं बात करूं आपका क्वेश्चंस के रिपीट होने की, तो जरूरी नहीं है कि cds का जो पेपर है उसी के क्वेश्चंस आपका वहीं पर रिपीट हो। हो सकता है कि कोई क्वेश्चन आपका CAPF में आया हो वो आपका cds में आ जाए, कोई क्वेश्चन आपका आईएएस में पूछा गया हो वो आपका cds में आ जाए, या फिर ईपीएफओ का कोई भी क्वेश्चन आपका cds के पेपर में आपका पूछ लिया जाए। तो कई बार ऐसा देखने को मिला है कि वो क्वेश्चन आपका दूसरे एग्जाम्स में पूछा गया बट then वो आपका जो है cds के एग्जाम में भी सेम उसी तरीके से आपका पूछा गया। लेकिन कई बार आपका cds में भी पीवाईक्यूज आपका रिपीट हुए हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हम यहां पर समझ लेते हैं। अगर आप यहां पर देखें <clears throat> इंग्लिश का आपका ये क्वेश्चन है, ठीक है, इंग्लिश का क्वेश्चन है और यहां पर ये पूछा गया है आपका नियरेस्ट इन द मीनिंग, यानी कि सिनोनिम पूछा गया है कि जो अंडरलाइंड वर्ड है उसका सिनोनिम बताइए। 2019 के पेपर 1 में आपका पूछा गया था। The authorities have reprimanded the subordinate officer for violating the protocol, extolled, purported या फिर एडमोनिश्ड या फिर रिक्वायर्ड एन अपोलॉजी। <clears throat> वहीं पर सेम देखो, यहां पर अगर आप देखें तो बिल्कुल डायरेक्टली वो क्वेश्चन नहीं है, लेकिन रेप्रीमांडेड को ही उन्होंने दोबारा से पूछा। एंड यहां पर अगर आप देखें तो ऑप्शंस भी आपके चेंज है। The officer was reprimanded by the court for delaying the case. Again nearest in the meaning आपका पूछा गया, यानी कि अगेन वही चीज आपका पूछी गई, लेकिन जो स्टेटमेंट है वो डिफर हो गया। इसी के साथ साथ जो आपके ऑप्शंस हैं वो आपका डिफर हो गए। यहां पर आपका एडमोनिश्ड है, साथ ही साथ अप्रिशिएटेड है, प्रेज्ड है, डिसलाइक्ड है, लेकिन जो ऑप्शन था, जो करेक्ट ऑप्शन था वो यहां पर आपका दोनों में सेम है, admonished would have been the right answer. इसी के तरीके से हम यहां पर देखें, आप देख सकते हैं ज्योग्राफी से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है, 2021 के cds 2 में पूछा गया और 2022 के cds 1 में पूछा गया। सॉइल टाइप को लेकर आपका क्वेश्चन पूछा गया, सॉइल टाइप और उसके सेलिएंट कैरेक्टरिस्टिक्स पूछे गए, एंटीसोल, इंसेप्टिसोल, हिस्टोसोल, ऑक्सीसोल, ये आपका यूएसडीए क्लासिफिकेशन में आता है, ठीक है, यूएसडीए का जो आपका सॉइल क्लासिफिकेशन है वहीं पर 2021 में यह पूछा गया इंसेप्टिसोल, एंटीसोल, वर्टिसोल, मोलिसोल, ये आपका जो है are orders of which of the following.
तो अगर आपने 2021 में आपने पेपर दिया CDS 2 और उसके बाद आपने ये नहीं पढ़ा कि भाई यूएसडीए सॉइल क्लासिफिकेशन क्या है और उसकी सेलिएंट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, तो फिर आप 2022 में आपने इसको भी आप अटेम्प्ट नहीं कर पाए होंगे। ठीक है, ऐसे ही अगर मैं एक और क्वेश्चन यहां पर देखते हैं <clears throat> और यहां पर अगर आप देखें पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है, which of the following is not a provision related to a money bill, 2022 के पेपर 1 में पूछा गया। वहीं पर दूसरे पेपर में 2022 के सेकंड पेपर में एक क्वेश्चन पूछा गया, which of the following statement is about the money bill is not correct. पहले पूछा not a provision, दूसरे में पूछा not correct, और यहां पर अगर आप देखें तो अगेन जो स्टेटमेंट्स हैं वो आपका मनी बिल से ही रिलेटेड है, है ना। तो इस तरीके से अगर हम देखें आपका जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके रिपीट तो होते हैं, लेकिन उसका फॉर्म चेंज हो जाता है, सेंटेंस चेंज हो जाता है, या फिर उसकी लैंग्वेज चेंज हो जाती है। और अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे हैं और आपको लगता है कहीं पर भी कि आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा और आप उसके बारे में ज्यादा रिसर्च नहीं कर रहे हैं, तो हो सकता है कि नेक्स्ट एग्जाम में, जो कि आपका 21 अप्रैल को एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, उसमें आपसे यही क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना। अब देखो जो ये, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, अगर आप देखोगे तो, अ, नॉर्मली जैसे हम देखते हैं बच्चे पूछते हैं वोकैब कैसे स्ट्रॉन्ग किया जाए, मैं हमेशा कहता हूं कि आप जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जब आप अटेम्प्ट करोगे तो जब आप वोकैब वाले क्वेश्चंस देख रहे हैं तो वहां पर सबसे अच्छी चीज ये होती है कि आपको एक ही क्वेश्चन में आपको बाकी तीन ऑप्शंस भी मिलते हैं जो कि आपके लिए नए होते हैं। आप अगर उनको ढूंढोगे, उनको रिसर्च करोगे, उनके बारे में जानोगे, तो अल्टीमेटली आप क्या कर पाओगे, आप अपनी वोकैब को स्ट्रॉन्ग कर पाओगे। ऐसी जीके की अगर मैं बात करूं, आपका जीके में मैंने आपको अभी एग्जांपल दिया, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है वो डिट्टो आपका जो है सेम नहीं पूछे जाते, लेकिन आपका घुमा फिराकर वही चीज आपका यूपीएससी आपसे पूछता है। इसी के साथ साथ अगर मैं मैथ्स की बात भी करूं तो मैथ्स में भी सिर्फ नंबर्स चेंज हो जाते हैं, फिगर्स चेंज हो जाती हैं, क्वेश्चंस वही रहते हैं, है ना। सिर्फ सेंटेंस जो है वो आपका सेंटेंस का फॉर्मेशन चेंज हो जाता है, फिगर्स चेंज हो जाते हैं, लेकिन क्वेश्चंस वही मिलेंगे। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करें। और अब आप मेरे से पूछेंगे कि सर ऐसा कैसे कर सकते हैं, हमारे पास एक्सेस नहीं है। तो एक्सेस के लिए बहुत ईजी है कि आप प्रैक्टिस टैब में आप जा सकते हैं। BYJU'S Exam Prep के ऐप पर आप जाए, प्रैक्टिस टैब को आप ओपन कीजिए और प्रैक्टिस टैब को ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, वहां पर आप देखोगे जितने भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो आपको यहां पर मिलेंगे। CDS 2 2023 का, जनरल नॉलेज का, एलिमेंट्री मैथ्स का, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको यहां पर मिलेंगे। प्लस <clears throat> अगर मैं बात करूं आपको ट्रेंडिंग मॉक टेस्ट भी मिलेंगे।
यहां पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करने का फायदा आपको इस समय पर यह होगा कि आपको पता है कि ये जो आपके जो पेपर्स हैं, जो हमारे जो आपका जो पेपर है, ये आपका डायरेक्टली पेपर वैसे नहीं है, यहां पर टाइमर भी होगा विद टाइम और बिल्कुल स्ट्रेट वही तरीके से जैसे कि आपके एग्जाम में एक टाइम बाउंड प्रेशर होता है, उसी तरीके से जब आप इनको सॉल्व करेंगे तो आपको एक अंदाजा मिलेगा आपका लेवल ऑफ प्रिपरेशन क्या है। And ultimately with this remaining time आप अपनी जो है जो strategy है उसमें चेंज करके आप जो है अपने एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आप मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स इस समय पर सॉल्व करना शुरू कर दें, क्योंकि ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग cds 1 2024 एग्जाम के लिए। ऑलराइट, तो इस सेशन में इतना ही, इस वीडियो में इतना ही, बाकी फिर और इसी तरीके के इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहे और साथ ही साथ हमारे चैनल को BYJU'S Exam Prep CDS AFCAT CAPF को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा एंड प्लस लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। So that would be all, thank you, bye bye, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें एंड BYJU'S Exam Prep के साथ बने रहें। Thank you.